वाट्स उप गाईज आपका फिर एक बार स्वागत है आज खिस अनुखे गैजेट से भरी वीडियो में तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं धेर सरे गैजेट के साथ एक दुनिया का सबसे छोटा सा ड्रोन जिन्हें आप चाहो तो Amazon या फिर Online Store से परचेस कर सकते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को करके सबस्क्राइब बाजू में आने वाले बेल आइकाउन को भी आल पर रखे ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस की नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहे पिक्सल बर्ट्स गूगल की बनाई हुई खास एरवर्ट्स हैं जिसमें आपको काफी सारे स्मार्ट फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जी हाँ क्योंकि इसका डिजाइन काफी यूनीक होता है और ये आपके कानों में कमफरडेबली काफी आसानी से फिट हो जाता है जिससे आप अपने मुबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं जिसके बाद आप इसमें मुजिक को हाई कॉलिटी के स्पीकर के साथ सुन पाएंगे और बस इतना ही नहीं इसमें आप in कामिंग कॉल्स को रीसीव करके नौइस कैंसलेशन फीचर के साथ क्लीरली बाथ कर पाएंगे और साथ इन Airbirds में आप किसी भी language को translate करके भी सुन सकते हैं और इन birds की Bluetooth range भी काफी दूर तक होती है और इसकी battery life की बात करें तो ये birds आपको लगबग 5 घंटे तक की battery life provide करते हैं जिसे आप discharge होने पर इसके case में रखकर आसानी से charge कर सकते हैं तो guys आपको इन birds कैसे लेगे हमें please comment करके बताना ना भूले वैसे तो printing machines काफी बड़े होते हैं मैं उन text to printers की बात नहीं कर रहा है यानि कि मैं कपड़ों पर print करने वाले printers की बात कर रहा हूँ जो काफी महेंगे आते हैं जिसे कि उसे हर कोई खरीद नहीं सकता तो इसी situation को ध्यान में रखते हुए इस खास portable और दुनिया के सबसे छोटे से printer को बनाया गया है जिसका size सच में काफी छोटा होता है जिसे आप अपने bag में भी आसानी से रख सकते हैं तो आप बात कर लेते हैं इसे use करने की तो आपको पहले अपने android और iOS mobile से इस printer को वाई-फाई के जरीए connect कर लेना है और साथी आपको इसके official application को भी आपने mobile में डाउनलोड कर लेना होगा जिसके बाद आप इस app के जरीए text image को upload करके आपको print होने वाले surface पर इस printer को रख कर slide कर देना है जिसके बाद आपकी upload हुवी text कुछी seconds में print हो जाएगी और आप इसे काफे सारे surface पर इस्तिमाल कर सकते हैं जैसे कि clothes, wooden, plastic, mobile bag cover, papers और यहां तक की skin पर भी print कर सकते हैं और इसकी battery भी आपको लगा तर 6 गंटे तक battery life provide करती है जिसे आप charge खत्मोंने पर फिर से recharge करके इस्तिमाल कर सकते हैं तो guys अगर आप भी किसी भी चीज़ पर printing करना चाते हैं तो यह device आप के लिए एकदम perfect choice होगी जट अल्टरा guys वैसे तो market में drones तो काफे दरा के available होते हैं लेकिन जैसे जैसे उनके features बढ़ते हैं तो वैसे ही उनका size भी बढ़ता चला जाता है यानि कि जितने अच्छे features के drone को आप purchase करेंगे तो उनका size भी उतना ही काफी बढ़ा होता है तो अगर आप एक छोटे से drone की तलाश में हैं तो एक बर इस खास जट अल्टरा drone को देख लीजिए क्यूंकि ये दुनिया का पहला सबसे छोटा सा और हलका drone है जिसे मोटा कमनी ने तयार किया है जिसे आप अपने घर में और बाहर आसानी से उड़ा सकता है इसे कंट्रोल करने के लिए इसके साथ आपको एक रिमोट कंट्रोल भी दिया जाता है जिसका इस्तिमाल करके आप इस drone को कंट्रोल कर पाएंगे और इस drone में एक छोटा सा हाई कॉलिटी वाला कैमरा भी इन बिल्ट होता है जिसके लाइव रिकॉर्डिंग को आप अपने मोबाइल में इजिली देख सकते हैं और इस drone से आप काफी सारे अतरंग स्टन्स को भी कर पाएंगे कुछ इस तरह से और इस drone में 3 स्पीट और 6 जाइरोस्कोप्स इन बिल्ट होते हैं जिसे आप 100 फीट तक की रेंद में लगबग 5 मिनट तक उड़ा सकते हैं और इस drone से खेल कर होने के बाद आप इस drone को इसके कंट्रोलर में आसानी से रखकर अपने बैग में कैरी कर सकते हैं तो आपको ये छोटा सा drone कैसा लगा हमें प्लीज कमेंट करके बताना ना भूले शेफ्ट मैन फ्रेंड्स आपके घर में फ्रिश तो जरूर होगा ही होगा तो उनका साइस तो आपको पता ही है कि वो कितने बड़े होते हैं लेकिन उनके साइस के हिसाब से वो बने होते हैं होम यूज के लिए तो अब आप देखिए पोर्टेबल छोटे साइस वाले एक कार फ्रीजर को जिसमें आपको चार लिटर तक की स्टोरेज क्यापासिटी देखने को मिल जाती है यानि कि आप इसमें छोटी-छोटी 6 क्यानों को आसानी से रख सकते हैं और इसमें आप खाने के चीज़ों को भी बड़े आसानी से रख सकते हैं और इसे पावर ओन करने के लिए आपको इसकी पिछले हिस्से पर एक on-off स्विच दिया जाता है जिसे switch करके आप इस fridge को power on कर सकते हैं और इसमें आपको दो temperature modes भी मिलते हैं यानि कि अगर आपको खाने की चीज़ को गर्म करना है तो आपको इसे hot पर switch कर देना है और अगर आपको cold temperature चाहिए हो तो आपको इसे cold पर switch कर देना होगा जिसके बाद आपकी 1% drinks cold हो जाएगी और इसकी power source की बाद करें तो इसे आप दो तरीके से power source दे सकते हैं एक है DC 12 volt जिसे आप अपने कार में लागा कर इसे on कर सकते हैं और दूसरा AC 110 volt जिसे आप अपने घर में इस्तिमाल कर सकते हैं तो guys आपको इस fridge पसंद आ चुका है तो please वीडियो को लाइक कर दीजिए अटमोफ तो अगर आपके घर के सामने खुबसुरत नजारे नहीं हैं और आप सुबह उटकर नए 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 नजारे देखना पसंद करते हैं तो आप इस smart window को अपने घर पर लगा सकते हैं जो अपने साथ एक भैतरीन डिस्प्ले रखता है वो भी 4K Ultra HD quality में जिसमें आप काफी सारे खुबसुरत नजारे को शोग कर सकते हैं और इसे कंट्रोल करने के लिए इसे आपको अपने smartphone से connect कर लेना है जिसके बाद आप इस multiple windows में 1000 से भी ज्यादा 4K images को और वीडियो को शोग कर सकते हैं और साथी इसमें आपको vibrate यानि की base full speakers भी दिये जाते हैं और इसकी connectivity की range भी काफी धूर तक होती है जिसे आप अपने घर पर ना होने के बावजूद भी control कर सकेंगे और इसका खास feature ये है कि इस window में एक hidden CCTV camera भी inbuilt होता है जो लाई वीडियो आपको अपने mobile में send कर देता है जिसे कि आप अपने mobile से कहीं से भी अपने घर पर निगरानी कर सकते हैं तो guys आज की वीडियो आपको कैसी लिए कि हमें please comment करके बताना ना भूले और साथ ये अगर आपको ये वीडियो पसंद आ चुकी है तो से like and share भी कर दीजे और अगर आप हमारे चैनल के नए विजिटर हैं तो चैनल को करके सब्सक्राइब आजू में आने वाले बेल आइकाउन को भी all पर रखिए ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियो इसकी notification आपको मिलती रहे तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ अब तक के लिए take care